सत्ताईसवें दिन गदर टू के बारे में, इसके बारे में पहले बात करने से पहले तो मैं एक ये जी स्टूडियोज़ वालों को सच में एक बात ज़रूर कहूँगा, चाहे वो अनिल शर्मा हो, सनी देओल का तो इसमें कोई हाथ नहीं है, चाहे वो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर इनके हाथ रहते हैं मोस्टली, स्पेशली प्रोड्यूसर्स के। एक बात ज़रूर कहूँगा भाई, तुम लोग मार्केटिंग सीख लो, चाहे वो यशराज फिल्म्स की तरफ से हो या फिर रेड चिलीज़ एंटरटेनमेंट, वो शाहरुख खान की कंपनी की तरफ से हो। जिस तरीके से अटली की जवान, शाहरुख की जवान और पठान थी वाई आर एफ की, जो मार्केटिंग एक स्ट्रेटेजी थी ना कि भाई जब मूवी बाद में निकल जाती है या फिर चार एक पाँच वीक हो जाते हैं, छः वीक, उसके बाद भी movie seventy five rupees hundred rupees जैसे टिकट रख के वन पे वन ऑफ़र वगैरह रख के आगे भी तुम बीस पच्चीस करोड़ का बिजनेस कर सकते हो। ये बात इनको कभी समझ में ही नहीं आएगी ऐसा लग रहा है, क्योंकि भाई जहाँ पे ये मूवी मिनिमम साढ़े पाँच सौ या पाँच सौ साठ करोड़ कमा सकती है, पर अगर आप ऑफ़र ही नहीं रखोगे इतने दिन होने के बाद भी, क्या आपको लगता है क्या लोग डेढ़ सौ रुपीज़ में मूवी देखेंगे? अभी तो एक महीने के अंदर अंदर ओ टी टी पे आ सकती है गदर टू, तो क्या लोग ये देखेंगे? क्या एक पे एक अगर आप रख देते, जैसे दो पे दो रखे थे ऑफ़र, कैसा तगड़ा Collection बढ़ गया था। ये लोग ऑफ़र ही नहीं रख रहे, तो अगर नहीं रखोगे तो आगे चल के बाद में रोना मत कि भाई जवान के वक्त इन्होंने सारे स्क्रीन्स निकाल दिए। स्क्रीन्स निकले क्यों? अगर निकाल देंगे ना तो भी कोई गम नहीं है। सीधी बात है, तुम ऑफ़र रखोगे, और अगर तुम ये बोल रहे कि भाई चलो जवान आने के बाद हम ऑफ़र रखेंगे, भाई वो ऑफ़र रखना भी एक ट्रिक रहता है, वो थोड़ा पहले से रखना रहता है। जैसे वो पठान ने आ, कौन सी मूवी थी वो आई थी, शहज़ादा और सेल्फी आई थी ना उस टाइम पे, तो शहज़ादा और सेल्फी आने से तीन या चार दिन पहले उन लोगों ने एक ऑफ़र रखी थी वन पे वन वाली या शायद हंड्रेड रुपीज़ वाली। वो ऑफ़र उन्होंने लगभग एक महीना चलाई थी बाद में। तो बाद में जो लोग बोलते हैं कि यार मूवी एक महीना ही क्यों नहीं रखी थिएटर में, ये क्यों हुआ, पठान तो सत्तर दिन थी, तो भाई क्यों थी, वो मार्केटिंग की वजह से थी। तो ये लोगों का और वो जमेगा ही नहीं, तो बाद में ब्लेम करके क्या फ़ायदा है भाई। शॉकिंग। और जी स्टूडियोज़ कोई नया नहीं है, ये बहुत पुराना ये है। अब देखो सत्ताईसवें दिन के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, तो मैं आपको ये सीधा बोल रहा हूँ कि चार करोड़ के आसपास Collection आना चाहिए। जन्माष्टमी का त्यौहार है ये मान, ये मैं मान के ये Collection दे रहा हूँ। चार करोड़ अगर आ, आ जाता है तो पाँच सौ दस से लेके पाँच सौ ग्यारह करोड़, यानी कि बाहुबली टू को ये टच कर रही है। अब आगे के चौदह करोड़ ये कैसे करते हैं, सीधी बात है, वन पे वन अगर ऑफ़र लाते हैं ना ये, तो ये चौदह नहीं अगले बीस करोड़ भी कर सकते हैं, ये पाँच सौ तीस के ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन इनके मन में ही नहीं होगा तो नहीं ये पॉसिबल, क्योंकि अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स Gadar 2 के शोज़ दिल्ली में नहीं है, लेकिन बाकी जगह पे सच में दिल्ली में कम है शायद जवान आने के बाद, पर बाकी जगह पे है अभी भी शोज़।
वो मूवी आने के बाद भी होने वाले हैं। तो अगर उस टाइम पे अगर ऑफ़र नहीं रखोगे फिर तो मूवी रुक जाएगी। तो देखते हैं कि ये मूवी आने के बाद एटलीस्ट ऑफ़र रखते हैं या नहीं। हालांकि वो जो पठान वालों ने तो तीन चार दिन पहले से ही ऑफ़र रखी थी, इन लोगों ने भी शुरुआत से ही ऑफ़र रख देनी चाहिए थी इस वीक से। पर ये तो भाई कंजूस चिंगूस बोलते हैं ना, कंजूस लोग हैं ये, क्योंकि ऑफ़र रखना इनको लगेगा ना कि यार हम फ्री क्यों दे टिकट, तो फिर बैठो भाई ऐसे ही दो नंबर पे तीन नंबर पे। फिर तो मैं तो चाहता हूँ कि फिर बाहुबली का भी मत तोड़ो भाई रिकॉर्ड, सीधा बात बोल रहा हूँ, अभी से ही निकाल दो स्क्रीन, क्योंकि फिर तो नहीं डिज़र्व करते हो भाई आप लोग। तो देखते हैं कि ये क्या कर रहे हैं। अभी तो एट प्रेजेंट कुछ बोलना पॉसिबल नहीं है, हो सकता है कि ऑफ़र भी लाए, और ऑफ़र लाने के बाद मैं सीधा बोल रहा हूँ फ़ायदा तो होगा, क्योंकि देखो ये अभी के जन्माष्टमी के दो दिन तो छोड़ो ये लोग ऑफ़र नहीं लाएंगे, लेकिन बाद में सैटरडे संडे आएगा तो फ़ायदा तो होगा, पर ऑफ़र आएगी तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, वरना नहीं। तो विदाउट ऑफ़र मैं Prediction कर रहा हूँ पाँच सौ दस से लेके पाँच सौ ग्यारह करोड़ सत्ताईस दिनों में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए एंड ख्याल रखिए अपना।